ये लो, अपना टिफिन बॉक्स मत भूलो अनीता रुको अनीता, उस दिन मैंने देखा कि कुछ लड़के लापरवाही से गाड़ी चला रहे थे जिससे उनका आक्सिडेंट हो गया, इसलिए साफधान रहना और अपना खयाल रखना गुडिया मैं आपकी चिंता समझती हूँ पापा, मैं ध्यान रखूंगी, बाई बाई कहां जा रही हो ब्यूटिफुल मुस्कुरा तो दो, अच्छा, तो तुम हमें भाव नहीं दे रही हो, हाँ अब इतनी भी अच्छी नहीं दिखती तुम ठीक तो हो अनिता, क्या बात है स्कूल के रास्ते में कुछ लड़कों ने मुझको सीटी मारी और भद्दी कॉमेंट्स किये ये सब एक हफते से हो रहा है और मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ ये खौफनाग है, क्या तुमने अपने माता-पिता को इसके बारे में बताया मुझे डर है कि वो कहीं मेरा स्कूल ना छुड़ा दे अनिता, मुझे लगता है तुमको हमारी क्लास टीचर से बात करने ही जाहिए मुझे यकीन है, वो जरूर तुम्हारी मदद करेंगी नीरव और मैं तुम्हारे साथ चलेंगे हेलो स्टूडेंस, बताओ, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ? माम, हम सब यहां अपनी दोस्त की मदद करने आए हैं बोलो अनेता, हम सब तुम्हारे साथ है मा, माम, एक, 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 मा घबराओ मत बच्चे, मैं यहां अकेली हूँ, इसलिए पेज़े चचक बताओ, दरो मत माम, एक हफ़ते से स्कूल के रास्ते में बड़ी उम्र के लड़कों का एक ग्रूप मुझे को देखकर सीटी मारता है और भद्धे कॉमेंट्स पास करता है मुझे इस बारे में ममी पापा से बात करने में डर लगता है मैम, मैं भी आपको कुछ बताना चाहता हूँ हानीरफ, बताओ न कुछ दिन पहले हमारी स्कूल बस के ड्राइवर ने मुझे जबरदस्ती अपने पास बठाया उसने मुझे चुआ जो कि मुझे ठीक नहीं लगा मैंने हर्टने की कोशिश की लेकिन उसने अपनी पकर धीली नहीं की वो बोला कि अगर मैंने किसी को ये बात बताई तो वो मुझे सजा देगा मैं बहुत डर गया था मुझे दुख है कि ऐसा हो रहा है ये मामला बहुत ही गंभीर है कल ही एक चात्र ने शिकायत करी कि खेल की पीरेट के दौरान एक बड़ी कक्षा की लड़के ने उसे मैदान में लात और घूसू से मारा बच्चों हिंसा शारिरेक, लैंगेक, अधवा मानसिक हो सकती है और स्कूल या उसके आसपास घटित हो सकती है हिंसा स्कूल में ऐसे स्थानों में हो सकती है जहां किसी का ध्यान न जाता हो जैसे कि खेल के मैदान, अलग थलग कमरे और खाली गलियारे में जागरुक रहना और मदद मांगना बहुत जरूरी है तुम दोनों बहुत बहादूर हो और मुझे खुशी है कि तुमने मुझे ये बात बताए हमें प्रधानाचारे से मदद मांगनी चाहिए आज आईए गुड मॉनिंग सर गुड मॉनिंग मैम सर मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है थोड़ी देर पहले हाँ? क्या? सर आप तो मानते ही हैं कि हिंसा एक बच्चे की विकास को नुकसान पहुचाती है इसकी कारण चुड़ चुड़ापन खराब शैक्षिक प्रदर्शन स्कूल नाना और समाथ से अलग थलग रहने की प्रब्रिती पनब सकती है हमें कुछ करना चाहिए सर हम चात्रों, अध्यापकों, अभिभावक, शिक्षा, समितियों और क्षेत्रिय नेताओं के सहयोग से सुरक्षित शैक्षनिक माहौल के लिए एक अभ्यान चला सकते हैं ये इस बात को सुनश्चित करेगा कि जैसा अनिता और नीरव के साथ हुआ वैसा फिर दोबारा ना हो ये बहुत अच्छा सो जाओ है गुद मॉर्निंग एव्रिवान आज मैं आप सब का ध्यानिक महत्वपूर्ण मुद्दे हिंसा पर आकर्शित करना चाहूंगा हिंसा का किसी भी बच्चे के मानसिक वशारीरिक स्वास्थ पर नकरात्मक असर पड़ता है हिंसा सभी की भलाई वप्रतेक्षात्र के संपून विकास को सुनिश्चित करने के हमारे विद्याले के मुख्यों देश में बाधक है बच्चों हिंसा और उपीडन से बचा तुम्हारा अधिकार है जब तक तुम्हारी आवाज सुनी नहीं जाती तब तक हिंसा के खिलाफ आवाज उठाते रहो अपने साथियों को सहयोग करो और उनकी आवाज उठाने में मदद करो रीना माम, क्या आप भी कुछ कहना चाहेंगी? बच्चों, कृप्या डरे मद, हम यहाँ आपकी मदद के लिए है हमने एक ड्रॉप बॉक्स लगाया है जिसमें आप हिंसा के मामलोग की सूचना दे सकते है आप बाल सुरक्षा ही तो काम करने वाले चायल लाइन नंबर 1098 पर भी कॉल कर सकते है हम आपकी शिकायत पर छान बीन करेंगे और जरूरी कारेवाही करेंगे धन्यवाद माम, बच्चों, अगर आपको कुछ भी बताना हो, तो आप मेरे ऑफिस भी आ सकते हैं हमें अपने बच्चों को एक हिंसा मुक्त जिंदगी देनी है जिम्मेदार अभिभावक, शिक्षक, वस्सामुदायक नेता के नाते हमें उनकी बात सावधानी से सुननी होगी हमें उन पर कोई आरोप नहीं लगाना है पूरे समुदायको ऐसी माहौल का निर्मान करना होगा जहां बच्चे हिंसा, चोट वदुरघटनाओं से सुरक्षित रहें चलिए हम सब मिलकर अपने बच्चों के लिए सुरक्षित, भय मुक्त वजीवन्त, शैक्षिक वातावरण सुनिश्चित करने के लिए